रायपुर के आजाद चौक क्षेत्र में पुरानी रंजिश को लेकर मारपीट कर जानलेवा हमला करने का मामला सामने आया है, जहां मारपीट मामले में दो फरार आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार किया है, जहां आरोपी शुभम मिश्रा और शेख सरफरोज को गिरफ्तार कर लिया गया है, जिसके कब्जे से घटना में प्रयुक्त रोड बरामद की गई है। वहीं आरोपियों के विरुद्ध कार्रवाई की गई। आपको बता दें कि प्रार्थी जय रक्सेल ने थाना आजाद चौक में रिपोर्ट दर्ज करवाई थी। छह सितंबर को अग्रसेन अस्पताल के बाहर खड़ा है। इसी दौरान पीछे से अचानक राजेक और उसके अन्य साथियों ने युवक के साथ हाथ मुक्का मारपीट करते हुए वहीं युवक की हत्या करने की नियत से अपने पास रखे तलवार और लोहे की रॉड से लगातार वार किया और युवक के सिर, चेहरा और बाएं हाथ में गंभीर चोट पहुंचाकर फरार हो गया, जिस पर आरोपियों के विरुद्ध थाना आजाद चौकी में अपराध पंजीबद्ध किया गया। पुलिस की संयुक्त टीम ने पूर्व में घटना में संलिप्त आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं आरोपी शुभम मिश्रा और शेख सरफरोज को गिरफ्तार कर कब्जे से घटना में रॉड बरामद की गई।
और थाना आजाद चौक अंतर्गत दिनांक छह सितंबर को एक मारपीट की गंभीर घटना हुई थी, जिसमें धारा तीन सौ सात लगा था और जिसमें जो पीड़ित जय रक्सेल है वो थाना में जाकर के रिपोर्ट लिखाया था। इसमें कई लोगों के विरुद्ध में धारा तीन सौ सात के तहत I P C के, के तहत अपराध पंजीबद्ध करके विवेचना किया जा रहा था। घटना दिनांक से आरोपी फरार थे, जिसमें लगातार क्राइम ब्रांच और थाना आजाद चौक की टीम लगी हुई थी। लगातार फरार आरोपियों की पतासाजी कर रहे थे, जिसमें कल पुलिस टीम को महत्वपूर्ण सफलता मिला और इसमें शुभम मिश्रा और शेख सरफरोज जो दो आरोपी हैं उसको गिरफ्तार किया गया है।